दोस्तों अगर आपके facebook पेज या फिर प्रोफाइल पे content monetization policy issue आया है तो आप उसको इजीली कुछ ऐसे ठीक कर सकते हो जो कि कुछ घंटों में ही। लेकिन अगर आपने ये तीन गलतियां नहीं करी है अपने facebook पेज या फिर प्रोफाइल पे तभी। अब ये तीन गलतियां क्या है, जैसे कि आपको लाइव नहीं आना है अगर आपका content monetization policy issue आ गया तो। दूसरा नंबर, आपको अपने वीडियोस को डिलीट नहीं करना है अगर आपके content monetization policy issue आ गया आपके पेज या फिर प्रोफाइल पे तो। तीसरा नंबर, आपको रिपोर्ट भी नहीं करना है facebook टीम को कि अगर आपके पेज या फिर प्रोफाइल पे content monetization policy issue आ गया है तो। हाँ, अब आप में से बहुत सारे लोग ये कमेंट करेंगे कि भाई facebook के जितने भी एक्सपर्ट हैं वो ज्यादातर बताते हैं कि भैया अगर आपके पेज पे content monetization policy issue आ गया तो सबसे पहले आपको वीडियोस डिलीट करनी है, लाइव आना है और रिपोर्ट करना है। अब ये सब क्यों नहीं करना है ये मैं आपको पहले एग्जाम्पल के तौर पे बताता हूं, फिर उसके बाद हम जानेंगे कि इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। देखो, आपके पेज पे content monetization policies हुआ है, आपने झट से सारे वीडियोस डिलीट कर दिए। दूसरा नंबर, उसी दिन आप लाइव आ रहे हो, उसी दिन रिपोर्ट कर रहे हो। जो आप रिपोर्ट करोगे वो रिपोर्ट जाएगा facebook टेक्निकल टीम के पास, जिसे एक इंसान चेक करता है। वो मैनुअली, मतलब जो है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट या फिर facebook का जो ऑटो पायलट होता है, कुछ इस तरीके से डिटेक्ट होकर नहीं चेक किया जाता है, उसको एक इंसान चेक करता है facebook की टेक्निकल टीम। अब उस रिपोर्ट को जब चेक करता है, उसमें आपका जो पेज होता है उसको रिव्यू करते हैं, और मान लो कि आपके पेज पे रिसेंट में ज्यादा रीच है, मान लो कि इस पेज पे मान लो देख लो अड़तालीस मिलियन रीच है, कुछ इस प्रकार से रीच है, तो facebook टीम जब आपके पेज को रिव्यू करती है तो वो देखती है कि भाई इसके पेज पे तो सिर्फ लाइव वीडियोस है, वो भी आज का, जिसपे कि पाँच सौ या फिर हजार व्यूज होंगे। बहुत सारे को तो दो सौ लग जाता है, अगर ज्यादा फॉलोअर्स है तो चार हजार, पांच हजार, दस हजार तक भी चला जाता है। तो क्या दस हजार व्यूज पे क्या अड़तालीस मिलियन रीच जाएगा? तो वो लोग देखते हैं तो वो लोग कहते हैं कि भाई कुछ तो यहाँ पे स्कैम हो रहा है या फिर कुछ तो ऐसा गड़बड़ है जिस वजह से आपके पेज का जो है कि content monetization policy इशू को नहीं हटाता। मुझे पता है कि आप में से कुछ लोगों को ही ये बात दिमाग में खटका होगा, क्योंकि जब आपका पेज टेक्निकल जो टीम होती है facebook के उसके पास जाएगा तो बताओ आपके पेज पे बहुत सारा रीच है, बहुत ज्यादा फॉलोअर्स है और उस पर कंटेंट है ही नहीं, उस पर सिर्फ लाइव वीडियोस पड़ी है और आपने उसी दिन लाइव करी है और उस पर कम व्यूज है, लेकिन वो देखेगा कि रीच इतना ज्यादा है, फॉलोअर्स इतना ज्यादा है, इसके लास्ट अट्ठाईस दिन में बढ़े, तो बताओ ऐसे में आपके पेज को ठीक करेगा? वो तो कहेगा गड़बड़ है। आप में से बहुत सारे लोग करते हो कि लाइव आ जाते हो, वीडियोस को सारे को डिलीट कर देते हो और रिपोर्ट करते हो, जिस वजह से आपका जो है कि content monetization policy issue नहीं हटता। लेकिन ये चीजें ठीक कैसे करनी है, क्या इसका सही तरीका है, ये सारा कुछ जानेंगे। वीडियो में फर्स्ट टाइम आए हो तो भाई इसमें जेन्युइन इन्फॉर्मेशन लग रही है, कुछ एकदम सटीक इन्फॉर्मेशन लग रही है, तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसलिए नहीं बल्कि यहाँ पे सब्सक्राइबर बढ़े मिला, बल्कि इसलिए क्योंकि यहाँ पे आपको हर एक मल्टीपल तरीके बताते हैं facebook से पैसे कमाने के, जिससे कि जो भी आपको आसान तरीका लगे वो तरीका को यूज करके आप लोग पैसे कमा पाते हो। आप में से बहुत सारे लोग जो कि अर्न कर रहे हैं उन तरीकों को सीख के, और जब कमेंट करते हो कि भाई आपकी वजह से हम लोग आज पाँच सौ डॉलर या फिर दो सौ डॉलर या फिर तीन सौ डॉलर महीने का जनरेट कर रहे हैं, तो वो अलग ही प्राउड मोमेंट होता है। तो अगर आपको सच में facebook से कुछ करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पे आपको हेल्पफुल कंटेंट मिलेगी और एकदम ऑथेंटिक, KitKit Boy मतलब ऑथेंटिक। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आप सबका क्या प्रॉब्लम है, पार्टनर मोनेटाइजेशन है या फिर कंटेंट मोनेटाइजेशन है या फिर not recommendable है या फिर आपके पेज पे जो है कि फ्लैग कंटेंट आ गया है, कोई भी इशू है, पेज है सम इशू है, कुछ भी इशू है तो आप बताओ मेरे को, कमेंट करो। अगर हो सके रिप्लाई में सॉल्व करने वाला तो आपके उस प्रॉब्लम को रिप्लाई देकर सॉल्व किया जाएगा। अनदर अगर उसके ऊपर देखा जाए कि अगर उस टाइप के कॉमन मतलब बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम है तो उसके ऊपर हम एक डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे जिसे आप देख के सॉल्व कर सकते हो। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। एक लाइक जरूर कर देना, आपके लिए इतना मेहनत करते हैं, इतना इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आए हैं। दोस्तों अब बात ये बात ये आती है कि भाई लाइव तो करनी है, रिपोर्ट भी करना है आपको और वीडियोस को डिलीट भी करनी है। अब मान लो कि आपके पेज पे बहुत ज़्यादा रीच है, अब इसको ध्यान से समझना, ठीक है, इसको प्रैक्टिकली नहीं बता सकते आपको क्योंकि प्रैक्टिकली इसको समझ जाना बहुत मुश्किल है क्योंकि इस टाइप की चीज़ उसमें होती नहीं। तो इसको ध्यान से समझो, इजी है, बहुत इजी है content monetization policy इशू को रिमूव करना। अगर आप इस चीज़ को समझ जाते हो कि facebook का जो है कि टेक्निकल सपोर्ट टीम है जो वो किस चीज़ को चेक करने के बाद आपके पेज को जो है कि ठीक करती है, कंटेंट जो है कि इशू जो भी आपका प्रॉब्लम है उसको ठीक करती है। तो इसको समझ लिया तो समझ लो आप किसी भी पेज को easily content monetization policy issue हटा सकते हो। देखो आपको जब भी content monetization policy issue आ जाता है या फिर आप किसी पेज पे काम कर रहे हो या फिर प्रोफाइल पे काम कर रहे हो, तो पहले तो आपको हर वीक में कम से कम, जरूरी नहीं है कि आपके पेज पे content monetization policy issue नहीं है तो आपको लाइव नहीं आना है, बल्कि हर एक वीक में आपको एक लाइव वीडियो आनी है या फिर आप कुछ भी ओरिजिनल वीडियो डाल सकते हो, कहीं का भी ब्लॉग डाल सकते हो, जिससे कि कल को आप कॉपी पेस्ट कर रहे हो या फिर आपका ओरिजिनल कंटेंट है तो उन कंटेंट को रख सको और बाकी कंटेंट को डिलीट कर सको, जिससे कि वो पुराना पुराना कंटेंट रहे, पुराना लाइव वीडियोस रहे। तो जब आपकी facebook की टेक्निकल टीम आपके रिपोर्ट की वजह से आपके पेज को चेक करने आती है, आपके पेज को वहां से चेक करते हैं, तब उनको लगे कि हाँ यहाँ पे बहुत पहले पहले की वीडियो है, और जब वो पहले पहले की वीडियो होगी तो वो देखेंगे कि पेज पुराना है, कुछ प्रॉब्लम की वजह से शायद आ गया होगा और चाहे एक वीडियो की वजह से आ गया होगा, तो ऐसे में आपके पेज को जो है कि ठीक करते हैं। अभी यहाँ पे बहुत सारे लोग कहेंगे कि भाई तो फिर वीडियोस को डिलीट करना है तो किस टाइप से करें, ये तो आपने लाइव आने का प्रोसेस बताया कि सही तरीका क्या है लाइव आने का। तो चलो वीडियो को डिलीट करने का सही तरीका बताता हूँ। आप में से बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जो क्या करते हैं कि भाई वो लोग ये करते हैं कि भाई जैसे ही उनके पेज पे content monetization policies हुआ है या फिर उनके पेज पे या फिर प्रोफाइल पे किसी पे भी तो वो लोग क्या करते हैं, सबसे पहले तो सारे कंटेंट को डिलीट कर देते हैं, बेशक उनका ओरिजिनल हो या फिर कॉपी पेस्ट, ये दोनों पे ही ये प्रोसेस लागू होता है। उनको डिलीट नहीं करना होता है सारे कंटेंट को। सबसे पहले तो आपको चेक करना होता है, आप you are alert से चेक कर सकते हो या फिर आप गूगल में क्रिएटर स्टूडियो को ऑन करके facebook का जो कि अभी मेटा बिजनेस सूट ओपन होता है उसमें आप पर्टिकुलर एक एक वीडियो का जो है कि चेक कर सकते हो। लेकिन एक वीडियो का पर्टिकुलर कैसे चेक कर सकते हैं, अगर आप लोगों को नहीं आता है तो कमेंट कर देना, उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दें। तो उसमें क्या करना होता है कि वीडियोस को सारे डिलीट नहीं करना होता है, क्योंकि आपके पेज पर तो बहुत ज़्यादा रीच है और जब ज़्यादा रीच है आप रिपोर्ट करोगे और आपके पेज पे वीडियोस नहीं रहेगी तो वो लोग क्या कहेंगे कि भाई ये तो फ्रॉड बंदा है या फिर कोई गलत काम कर रहा है जिस वजह से, या फिर कहीं गलत जगह से इसने ट्रैफिक लाई है, इतना फॉलोअर्स लाए, क्योंकि इसके पेज पे तो वीडियोस ही नहीं है। तो कुछ ऐसा होता है वहां पे, ठीक है। मैंने आपको क्या बोला कि एक इंसान चेक करता है, facebook की टेक्निकल टीम जो होती है वो। तो आपको वीडियो डिलीट करने का सही तरीका यही कि आपको हर एक वीडियो को चेक करना है, जिस वीडियो में कॉपीराइट मैच हो रहा है या फिर जिस वीडियो की वजह से प्रॉब्लम आया है, सिर्फ उस वीडियो को आपको डिलीट करना है। ये आपका क्लियर हो गया लाइव का लाइव का सही तरीका, वीडियोस डिलीट करने का सही तरीका, जो कि ये दो गलती बहुत ज्यादा कर रहे थे लोग, वीडियो सारे डिलीट कर दे रहे थे और लाइव उसी दिन आ रहे थे। तो आपको लाइव उसी दिन नहीं आना है, इसको ध्यान से समझो तो आप हर एक पेज को ईजिली आप सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। लाइव उसी दिन नहीं आना, लाइव आपको बेशक आपके पेज पे content monetization policy ना भी हो तो भी आपको हर वीक आना है, ताकि content monetization policies हुआ है तो वो वीडियोस आप रख सको, क्योंकि उसमें तो कोई content monetization policy नहीं आएगा ना, उसमें तो कोई वायलेशन नहीं होगा या फिर उसमें तो कोई ऐसा चीज नहीं होगा जिससे कि आपका किसी के साथ कॉपीराइट मैच हो रहा हो, तो उसको आप रख सकते हो। तीसरा नंबर जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बिना तो आप अपने पेज को content monetization policies को ठीक कर ही नहीं सकते, जो कि रिपोर्ट। अब रिपोर्ट करना बहुत आसान है, सबको पता है रिपोर्ट कैसे करना है, लेकिन रिपोर्ट करने का सही तरीका क्या है, सही समय क्या है और रिपोर्ट कैसे कर सकते हैं जिससे कि प्रॉब्लम ना आए। देखो आपको मैं ये चीज क्लियर कर देता हूं कि रिपोर्ट आप करते हो तो सबसे पहले आपको अपने पेज को देखना है कि आपके पेज पे रीच कितना है अभी, आपके पेज पे फॉलोअर्स कितना है, उस बेसिस से आपका कंटेंट होना ही चाहिए वहां पे। लाइक आपके पेज पे कुछ कंटेंट होना चाहिए जिसमें कि व्यूज है, कुछ ऐसे लाइव वीडियोस पहले के होने चाहिए पुराने, जिससे कि facebook टीम आपके पेज को चेक करे तो उनको लगे कि हाँ इस पे पहले की वीडियोस है और ये बंदा जेन्युइनली काम कर रहा है, जिस वजह से आपके पेज को वो लोग ग्रीन करेंगे, यानी कि कंटेंट को content monetization policy जो आया है उसको ठीक करेंगे। वो है इंस्टेंट ठीक करने का तरीका। तो आपके पेज पे कभी भी content monetization policy आए और आप उसको धड़ल्ले से ठीक करने की कोशिश कर रहे हो तो भाई ऐसा मत करना।
अब जो लोग सारा डिलीट कर चुके हैं या फिर जो जिन लोगों ने लाइव नहीं किया या फिर लाइव किया या फिर एकदम झटके से अभी रिपोर्ट कर दिया, उनको क्या करना है, रेगुलर लाइव आना है और वीडियोस जो कुछ ऐसी वीडियोस डालो जिस पे content monetization policy issue ना हो, यानी कि कोई कॉपीराइट मैच ना करे। आप खुद की कोई ब्लॉग बना के डाल सकते हो, कोई भी नॉर्मल सा ब्लॉग। और तीसरा नंबर, रिपोर्ट करने से पहले आपके पेज पे जो लाइव वीडियोस है वो कम से कम दो चार दिन पुराना होना चाहिए, या फिर जो आपने वीडियोस डाली वो दो चार दिन पुराना होना चाहिए, ताकि facebook को लगे कि हाँ भाई इस पे बहुत दिन से काम हो रहा है, कुछ ऐसा होना चाहिए। तभी आपका जो है कि facebook पेज का जो content monetization policy issue होता है वो रिमूव होता है। तो सिर्फ लाइव आने से या फिर रिपोर्ट करने से या फिर कंटेंट को डिलीट करने से कभी भी आपका पेज ठीक नहीं होता। उन सब का एक तरीका है जो कि मैंने इसमें पूरा क्लियरली समझा दिया। वीडियो में कुछ अच्छा इन्फॉर्मेशन लगे, कुछ जेन्युइन चीज जो लगा ही है भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। यहाँ पे इसी तरीके के जेन्युइन कंटेंट मिलता है, क्योंकि KitKit Boy मतलब ऑथेंटिक। भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना दोस्तों।